जोस्तो टॉटर्टर्ज एबं टर्टल में हम लोग हमेशा कन्फ्यूज करते हैं लेकिन जरा गौर करें या इनके बारे में अच्छे से जानें तो अंतर इसमस्ट नदर आता है जैसे टॉटर्ज लेंड पर रहते हैं और कम समय के लिए पानी में जा सकते हैं तो इनके अड़ेप्टेशन फीचर्ज भी लेंड यानि टेस्टियल हैविटेट के लिए डबलब होते हैं जबकि टर्टर्ज बार्टर में रहते हैं तो इनमें बार्टर में रहने ये तो अड़ेप्टेशन फीचर्ज डबलब हो जाते हैं जैसा आप जानते हैं टर्टर्ज या टर्टर्ज यानि कच्छुए क्लास रेप्टिलिया से बिलोंग करते हैं दोस्तों आज हम बात करेंगे हॉक्स बिल सी टर्टल के बारे में जिसे इंदी में हॉक्स बिल समुदरी कच्वा भी कहा जाता है इसका साइन्टिफिक नेम इरिट्मो चीलेज इमरिकेटा है जो फैमली चीलो निडी से बिलोंग करता है यह जीनस इरिट्मो चीलेज की एक मात्र स्पिसीद है जो केवल ट्रोपिकल सब्रोपिकल मेरीन एवं एश्यूरी इको सिस्टम में पाए जाते हैं वैसे तो हॉक्स बिल टटल अन्य समुदरी कच्छो की तरह लगता है लेकिन इसकी तेज यानि शार्प बीक एवं कर्व बीक जैसा आप देख पा रहे हैं इनकी शेल के चारत तरफ आरी की तरह किनारे इन्हें आसानी से डिश्टिंग को इस करते हैं जैसा आप देख पा रहे हैं इनकी बोडी फिलैट होती है जिस पर एक कवच या केरावेस चड़ा होता है इनके पैर फिलिपर्स की तरह होते हैं जो इन्हें समुद्ध में रहने के लिए अनुकूलित बनाते हैं जैसा आप देख पा रहे हैं दोस्तों ये बड़ा रोचक है कि हॉक्सविल टटल का शेल पानी के तापमान के अनुसार अपना रंग स्लाइटली चेंज कर लेता है ये ओपन ओशन शालो लगून एवं कोरल रीप्स में अपना मोशली समय बिताते हैं दोस्तों एड़ाइट हॉक्सविल टटल की लेंध थ्री फिट एवं इनका वेट वन हेंड़ फिप्टी पॉइंड तक हो सकता है इनकी रेंज टोपिकल रीफ्स आफ इंडियन पेसिफिक एवं अट्लांटिक ओशन तक फैली हुई है क्या आप जानते हैं कि ये टटल वैसे तो ओमनिवोरस होता है लेकिन ये सी स्पोंजेस को बोजन के रूप में प्राथ मिक्ता देता है इसलिए इसे स्पोंजी वोरस भी कहा जाता है ये वर्ष में दो बार मेटिंग करता है तता एग्स लेंग के लिए लगून बीच प्रीफर करता है जैसे मेक्सिको इंडोनेशिया श्री लंका आस्ट्रेलिया एवं इश्काई सेल्स फीमेल 140 एग्स एक क्लच में देती है जो नैस्ट को कवर कर वापस पानी में चली जाती है इनके बेबी हैचिंग के उपरांद पानी में वापस चले जाती है दोस्तो हौक्स बिल सी टर्टल क्रिटिकली एंडेंजर्ड माने जाते हैं इनका मेचुरिटी पीरियड 20 एर्स तक कंप्लीट होता है भारत में ये लक्षदीप आईलेंड अंडवान आईलेंड एवं निकावार आईलेंड के कुछ एरिये में पाई जाते हैं इनका लॉस ओफ नेस्टिंग हैविटेट इवं कोरल रीफ क्लाइमेट चेंज तथा पॉलुशन इनके संड्रेक्षर की दिशा में बड़ी चुनोतिया है दोस्तो जानकारी से हम इस प्यारे से जीब को बचाने में सही योग कर सकते हैं आज का विशा आपको कैसे लगा कमेंट कर हमें बताएं बने रही मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई और रोचक जानकारी के साथ धन्यवाद